नमस्कार दोस्तों, राखी का त्यौहार हमारे आपके बीच में है। हर साल हम राखी बंधवाते हैं। जब भी हमारे घर में कोई पूजा होता है, कोई पाठ होता है, कोई कीर्तन होता है, भजन होता है, तो हम लोग क्या बनवाते हैं पंडित जी से कलावा अपने हाथ में। और राखी में तो बहनें राखी बांधती है, एक बांधती है, दो बांधती है, धागे बांधती है। मंदिरों में जाते हैं हम, वहां पर भी कुछ ना कुछ पंडित जी दे देते हैं, धागा दे देते हैं। अब ये जो धागा जो हमने कलावा अपने हाथ में बांधा हुआ है, महिलाएं भी बनवाती हैं, पुरुष भी बनवाते हैं, बच्चे भी बनवाते हैं। कुछ लोग दो दिन बांधते हैं, चार दिन बांधते हैं, कोई महीना बांधता है, कोई दो महीना बांधता है, कोई छह महीना बांधता है, कोई साल बांधता है, कोई चार साल बांधता है। राखी भी ऐसे ही आप दस दिन, पंद्रह दिन, महीना, दो महीना, छह महीना, साल, जो धागे की राखी होती है इससे ज्यादा नहीं बांधते हैं। भाई एक साल में तो उतार नहीं देते होंगे, चाहे पूरा पूरा साल भी बांध ले तो। अब कभी आपने ये सोचा कि ये जो रक्षा कवच है, जो पंडित जी ने बांधा है, ये भगवान का आशीर्वाद है, जब इसको हम उतारते हैं तो इसका क्या करें? कुछ लोग कहते हैं कि फेंक देना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं आ, किसी गमले में डाल देना चाहिए, पौधे में डाल देना चाहिए, कुछ कुछ लोग कहते हैं पीपल के पेड़ में डाल देना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं कि कोई फर्क नहीं पड़ता, कहीं भी फेंक दो, कूड़े में फेंक दो। कुछ लोग जेब में रख लेते हैं, कुछ लोग कॉपी किताब में रख लेते हैं, कुछ लोग इधर उधर रख लेते हैं, कहीं ना फेंक दिया इधर, कुछ लोग पेड़ में जाके बांध आते हैं, कुछ लोग नदी में बहा देते हैं, कुछ लोग कूड़े में फेंक देते हैं। लेकिन क्या ये सही तरीका है? क्या ये सही है? नहीं, आप ये सब गलत करते हैं। जब भी आपके हाथ में बंधा हुआ कलावा या कोई भी धागा हो या राखी हो, जब आप उसको उतारें तो आपको उसको क्या करना चाहिए? उस कलावे को या राखी को कहीं इधर उधर फेंकना नहीं है, कहीं कुएं में नहीं डालना है, पानी में नहीं डालना है, गमले में नहीं डालना है, कहीं बांधना नहीं है, कहीं पेड़ में नहीं बांधना है, किसी को देना नहीं है। उसका एक ही काम करना है, जहां पर गायें बंधती है, तो आपके आसपास कहीं पर जहां पर किसी ने गायें पाल रखी होगी या कोई गौशाला हो, वहां जाएं तो जहां पर गायें बनती है तो गाय को बांधने का खूंटा होता है, लकड़ी का खूंटा टंगा होता है, या तो उसको उसमें बांधें, या गायें जहां पर बनती है कोई छप्पर होगा, कोई टीन होगी, कोई डंडे लगे होंगे, कोई कील लगी होगी, कुछ ना कुछ तो लगा ही होगा जहां पर गाय बनती है, उसकी शेड वगैरह होगी, कुछ ना कुछ होगा, है ना। तो वहां पर जाकर जहां पर सही लगता है वहां पर जाकर बांध दे। अब आप कहेंगे ऐसा क्यों? देखिए, गाय जहां पर होती है वो सबसे पवित्र जगह है, गाय ही पवित्र है। गाय में सभी तैंतीस करोड़ देवी देवता वास करते हैं, ये भी सत्य है। तो जब आप गाय के समक्ष वहां खूंटे में या किसी भी जगह पर इस रक्षा कवच को या राखी को बांध आएंगे, जिसको आप उतार रहे हैं, तो उससे सभी तैंतीस करोड़ देवी देवता आपकी रक्षा करेंगे। तो समस्त तैंतीस करोड़ देवी देवता आपकी रक्षा करेंगे, गौ माता आपकी रक्षा करेंगे।
कृष्ण यानी कि इस सृष्टि को चलाने वाले कृष्ण भगवान, वो गाय के पीछे पीछे भागते हैं, गाय आगे आगे भागती है, उनको सबसे ज्यादा गाय प्रिय है। गाय के साथ आप देखेंगे कृष्ण भगवान बांसुरी बजा रहे हैं, उसका दूध दही मक्खन खा रहे हैं। तो सोचिए, इस सृष्टि को चलाने वाले पालनहार भगवान श्री कृष्ण को भी गाय इतनी प्रिय है। तो श्री कृष्ण यानी कि विष्णु भगवान आपकी रक्षा करेंगे, भगवान श्री राम आपकी रक्षा करेंगे। तो आगे से जब भी आप अपना रक्षा कवच या कोई इस तरीके का धागा या माला उतारें, ये माला भी हो सकती है, गले में कोई पड़ा हुआ धागा या माला भी है, तो उसे गाय के खूंटे में या गाय का जो शेड होता है, छप्पर होता है, वहां पर कोई कील लगी हुई है, कोई खूंटा लगा हुआ है, कोई डंडा है, वहां पर बांध दें और गाय को प्रणाम करें और निश्चिंत हो जाए। अब आपको समझ में आया, क्योंकि हम में से लाखों करोड़ों लोग बंधवाते हैं लेकिन उसका सही प्रयोग नहीं पता होता कि प्रयोग करने के बाद इसका क्या करना है। फेंकना, बहाना, कॉपी किताब में रख लेना सही नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको समझ में आई होगी। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर भी हमें फॉलो करें और ऐसी बढ़िया जानकारियां मैं आपको देता रहूंगा। हरिओम, नमस्कार।